नमस्कार दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया के population growth rate के बारे में जैसा कि सुनने में आ रहा है कि इंडिया का जब population हो अगले दो महिनों में इस चाइना से आगे निकल जाएगा माना जा रहा है कि 142.86 करोड population हो जाएगा जो कि 142.57 करोड जो चाइना से उससे ज्यादा है UN Population Fund का यह projection है और UN Population Fund के द्वारा यह भी गिना गया है कि जो total fertility rate है 2.1 होना चाहिए तभी country का जो population है वो stable हो जाएगा तो इंडिया सून ही world का most published country होने वाला है UN का projection के हिसाब से और UN के projection के हिसाब से यह भी है कि 2023 तक इंडिया का population सबसे पिक पे होगा और उसके बाद वो घटना शुरू हो जाएगा population यह projection यह भी कहता है कि 2100 में इंडियान population करीबन करीबन 1.1 billion के असपस हो जाएगा जो कि अभी से काफी कम हो है तो जैसा कि आप लग देख सकते हैं कि इंडिया का population बाद में कम हो जाएगा Undergoing population momentum एक term है जो कि पहले समाझना जरोड़ी है population momentum है कैसा term है जिसमें कि कि किसी देश में बहुत very large young population रहती है और उसमें है कि very young population रहती है तो वो अपना बच्चा produce करना चाहती है चिल्रेन होना चाहते है तो उसके हिसाब से growth rate भले ही decline पर है लेकिन population will increase for nearly three decades मतलब अगले 30 सालों तक population बढ़ेगा और क्यों बढ़ेगा क्यों यंग population है और सारे बच्चे अभी चाहते हैं तो इसलिए population अभी अगले तीन तसक तक बढ़ते रहेगा तो हम लोग क्या कर सकते हैं population growth rate को slowdown करने के लिए पहला चीज की हम लोग marriage का जो age है वो delay कर दीजे उसका first pregnancy का जो time है वो delay कर दीजे और दो बच्चों के बीच में जो दूरियां होती है वो time उसको बढ़ा दीजे और female plus male sterilization दोनों होना चाहिए सिर्फ female पर मत इस्ट्रलाइशन का procedure अपनाई है तीज पाचवा चीज होगा कि girls education and empowerment को आप इंप्रूफ कर सकते हैं उसके बाद contraceptive methods को भी आप बढ़ावा देजे और जहांते religion का बात किया जाता है तो Muslims का जो decadal growth rate है वो decline होते जा रहा है मतलब Muslims में जो population growth rate है वो decline काफी तीजी से हुआ काईवन 4.7% मुसलिम में हुआ है और हिंदूस का जो decline rate हो 3.1 है तो Muslims thanks a lot फिर मिलते हैं किसी और नए knowledge के साथ